द्यान से देखिएगा Annual Value यानि सर आपको घर के उपर ना Rent पे टेक्स देना है जब सरकार ने बोला कि भाई आप टेक्स लाओ और टेक्स किस पे देना है आपको Rent पे देना है तो यहाँ पे क्या हुआ बोला भाईया सरकार ने तो लगा दिया Section 27 और 27 के अंदर बोल दिया डीम डॉनर अब सभी मकान मालिक जितने भी Land Loads है मान लेते है Mr. X ध्यान दीजिएगा और rented Mr. Y पता है मकान का किराए कितना है यह Mr. X को किराया देता है ध्यान दीजिए यह Mr. X को किराया देता है पचास अजार X ने अपना घर चाए Commercial Activity हो चाए Residential यह matter नहीं करता है अपना घर किराया पर दे दिया किसको पचास अजार रुपे का Mr. अब इसकी income टेक्स कोन देगा बताओ house property का X देगा X की income बताओ X की income महिने का पचास अजार है तो सर साल का तो भाईया इंडिया के अंदर सरकार कानून बनाती है उससे पहले लोगबाग अपना दिमाग लगा लेते है इससे बचा कैसे जाए इसको तोड़ा कैसे जाए कुछ ना कुछ तो करे यह सोच रहा है यार 6 लाक रुपे का tax फिर से देना पड़ेगा क्या फाइदा है कैसे बचाया जाए X ने सोचा एक काम करते है benefit लिया जा सकता है इसने कहा के चलो भाई Y के पास Y को बोला भाई सुन इदर तु मुझे कितना किराया देता है उसने बोला सर मैं 50,000 रुपे किराया देता हूँ और टाइम पे किराया देता हूँ ऐसा कोई लेट भी नहीं किया एकात दिन लेट हो जाता है बोला कोई भी पूछने आए तो बोल दियो 5000 रुपे किराया देता हूँ पचास जार मत बोलियो और आज के बाद बैंक बैंक में नहीं मुझे नगत चाहिए पैसा कोई भी आए पूछने के लिए मैं किसी को भी आउन लेके कि भाई तू कितना किराय देता है बता बता इनको बोल दियो पांच हजार यानि मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई ने आपस में मिलके एक तरीके से प्लैन कर लिया अब मिस्टर एक्स साथ हजार रुपे बोलता है गौवर्मेंट को जी मेरी इंकम साथ हजार है मैं टेक्स कहां से टू गौवर्मेंट ने बौला भाहि एगर बहुत बड़ा है ताइल पथर लगा रकंगा है बुला भी साथ ही है चलो बूछलो किराय दार से चलकी किराधार के पास लेकिए अब यह कितना रेंट देते हैं उसने पांच यह जार देते हैं तो यूँकि किराधार को भी डर है बहुत बोल दिया वह इन्हें जूट बोल दिया मेरेको निकाल देगा अगले दिन आगे तो फिर इस के अंदर फिर टेक्स की चोरी हो सकती थी गव का annual income क्या होगा value वो हम बताएंगे section 13 में अब बोला गया भीया जो property से related काम करता है सब को बुला लिया government ने property से related काम करने वाला होता है एक mcd mcd ने tax लेता है हम इसा property का जिसे house tax के नाम से जानते हैं सुना हो तो जिनका घर freehold होता है उसको house tax देना होता है तो बोला mcd वाले आजा तू इधर साथ के साथ पडोस वालों को भी नहीं छोड़ा बोला neighbor इधर आजाओ कुछ करनी रहे लेकिन आजाओ कुछ बाते सवाल पूछनी है supreme court का act उठा लिया और उसके judge को phone लगा दिया भाया सर आपसे भी कुछ सवाल पूछने हमें हमें जवाब दे दीजिए मुझे income tax वसूलना है तीन लोगों को बुला लिया mcd वाले को बोला तू बता तेरे हिसाफ से इसका किराया कितना होना चाहिए यह तो क्या बोल रहा है इसकी छोड़ तू बता दे इसका किराया गया है mcd वाले ने उसको नापा देखा भाई टाइल लग रहा है पत्थर लग रहा है एकदम बहुत first class है एसी वेसी सब fitting furnace है सब चीज है mcd वाले ने बोला सर एक लाख रुपे किराया होना चाहिए मेने का mcd वाले ने बोला सर इसका तो एक लाख किराया होना चाहिए मेरे इसाफ से तो एक लाख है पर उसको बुला है भाई तेरा भी मकान ऐसा ही है सेम साइज का है तू कितने पर किराये पर देता है तू बता उसने बुला मैंने तो सर 80,000 रुपे में दे रखा है और मैं टेक्स भी भरता हूँ देख लो सुप्रीम कोट के या जज से पूछा फोन करके के जज साब आप बताईए इतना एरिया है इतना सरका लेट है एक बार कम्प्यूटर में फटा फट चेक करवाईए कि इस एरिये का इतना एरिये का कितना रेंट होना चाहिए एस पर रेंटल रेंट का भी हमारा एक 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 होत यह 55,000 यानि सब लगलग बोल रहे हैं अपने हिसाप से और सबसे ज़्यादा जूट बोल रहा है बोला भाईया तेरी बातों का विश्वास नहीं है तो 5000 रुपे उससे ट्रेक्स ले रहा है तो 5000 ले रहा है तो कम ले रहा है तेरी गलती हमारे अपना नुकसान क्यों करे तू फिरी में दे दे उसको मकान हम तो भाईया सारे नियम को लगाएंगे और जो सबसे ज़्यादा बन रहा होगा उससे टेक्स वसूल लेंगे तेर से उसके अकॉर्डिंग ली तो गौर्मेंट ने क्या करा annual value निकालने के लिए इनके कुछ provisions बना दिए समझ रहे हो ना ये क्या है section 3 तो उसने कुछ provisions बना दिए कि भाईया हम इसके अंदर लगाएंगे higher lower का concept लगाएंगे और उसके हिसाब से एक हम amount निकाल के बोलेंगे और अगर तू बोलता है मेरा अमाउंट अगर मान ले आ रहा है साथ हजार तू बोलता है कि मेरा पचास हजार तो मैं तो साथ पे लूँआ और मेरा अमाउंट आ रहा है साथ हजार तू बोलता है सतर आ रहा है तो मेरा गलत है उसको बोलेंगे municipal value उसको बोला कौन सा value जिसको mv बोलते है standard word है mv use भी किया जाता है अब पडोसी जो तू ने बताया वो है fair rent इसको fr से भी denote किया जाएगा जसाब जो आपने बताया वो है standard rent जिसको sr से denote कियेंगे honor जो तू ने बताया वो actual rent है मिला या नहीं मिला ये नहीं पता पर तू ने जो बताया उसका नाम रख रहे हैं actual rent यानि municipal value, fair rent, actual rent standard rent इन सब में comparison करेंगे और हम बताएंगे कि तुझे कितने rent पे text देना है तू मत बता कि किरायदार से कितने पैसे ले रहे तू free में दे हमें मतलब उससे नहीं है यानि घर किराय पे दिया जाए तो उसके लिए 23 आने का main वजह यही था आपने समझा ये क्योंकि यहाँ पे हो सकता है hair fair लेकिन सरकार कितना भी रोक ले तो कहीं न कहीं तो कम ज़ादा हो ही जाता है ठीक है न कितना भी रोक ले और बहुत सारे जगह पे तो government को पता भी नहीं चल पाता कि SSE कौन है नहीं है banking में जब transaction ज़ादा होता है तभी government आपके पास आ सकता है cash में कभी भी नहीं आएगा पचास लाक रुपे रेंट ले लो cash घर में पढ़ा है government को पता कैसे चलेगा कि पचास लाक रुपे रेंट आप ले रहे हो तो सेम बात है कि अगर banking transaction होता है तो पता चलता है तो annual value sir यानि section 23 format देखिएगा sir annual value ये define है sir section 23 के अंदर annual value कैसे निकाला जाए कुछ में एक format जो सरकार compare करती है वो मैं करके दिखा रहा हूँ अभी आपको ये एक दो बार format compare करना पड़ेगा उसके बाद तो आपको याद हो जाएगा फिर तो आपको ये करने की जुरत नहीं है internally आप कर सकते हो अभी मैं सर्फ annual value कर रहा हूँ proper format अभी बाद में हम देखेंगे सर सबसे पहले लिखेंगे mcd वाले का value यानि municipal value जिसको बोला गया mv ये रख लेंगे सबसे पहले municipal value जो भी लिखा है मैं example उसके बाद लिखेंगे fair rent इसको मैं आज के बाद mv बोलूँगा और इसको आज के बाद मैं fr बोलूँगा government ने का भाया municipal value और fair rent इन दोनों में से जो higher होगा वो हम consider करेंगे पहले और उसको मैं अपनी तरफ से नाम दे रहा हूँ उसको नाम दे देता हूँ मैं fr number one fr number one नाम दे रहा हूँ मैं अपनी तरफ से यानि सर अगर आपकी income यहाँ पे एक लाक रुपए इसने बताया और इसने बताया डेड़ लाक रुपए तो fr number one कितना होगा सर डेड़ लाक रुपए हो जाएगा जो कि आएगा 1.5 पहले यहाँ तक बात समझ में आई आई आपको इसके बाद बोला गया कि भाई यहाँ फर को one को compare करेंगे हम सुप्रीम कोट के यानि standard rent जिसको मैं SR लिख देता हूँ अभी तो लिख देता हूँ standard rent that is SR अब हमेशा सोचना क्या हम कानून से उपर जा सकते हैं जज बोले इसका किराय साथ हजार होना चीए और income tax वाले बोल रहें के जी इसका किराय डेड़ लाख रुपए तो हम किसकी बात मानेंगे जज की बात मानेंगे तो अब FR नंबर वन और इसके बीच में जब compare किया गया तो बोला गया भाईया यहाँ पे से ले लो lower यहाँ पे क्या ले लो आप lower इसलिए बोला कि जज की बात मान ली जाएगी यहाँ पे देखो एक लाख है जज ने बोला कितना होना चाहिए नब्य हजार कितना होना चाहिए तो कितना मान लोगे 90,000 जज ने बोला भाईया दो लाख होना चाहिए लेकिन income tax वाले बोल रहें के भाईया एक 70 पर टेक्स दो तो जज बोलेगा भाईया तुम्हें लग रहा है 70 पर लेलो हम क्या कह रहें मतलब हमारे रूल को मत तोड़ो हमारी बातों से के आगे मत जाओ लिखन उससे कम में तो आपने प्टा रहा कर सकते तो यानि इसमें क्या लिया गया है lower यानि municipal value और fair rent वे higher और जो भी result निकल के आया standard rent से compare करेंगे उसमें कौन से लिया जाएगा lower लिया जाएगा जो भी इनके बाद result आएगा उसका एक नाम दे दिया जाएगा जिसको that is expected rent यानि income tax वालों ने अपना expected rent निकाल लिया जिसको मैं ER बोल देता हूँ short form में सर क्या आया इसमें से expected rent 90,000 expected rent इसको compare करेंगे अब हम actual rent से received and receivable ARR received and receivable अब जो भी ये निकल के आएगा actual rent इसमें से compare करोगे तो लेना higher income tax बोलता है 90,000 उना चाहिए आप बोलते हो सर 60,000 रुपे है तो income tax बोलेगा तेरी बात में मानेंगे हम कितना लेंगे आप बोलते हो सर हमारा 80,000 बन रहा है income tax बोलेगा कि अब आपकी बात हम मानेंगे 80,000 रुपे यानि इन दोनों में से क्या लिया जाएगा higher whatever मान लेते हैं कि हमारा actual rent कितना आ रहा है सर 80,000 रुपे तो क्या माना जाएगा यहाँ पे higher बाल हाँ sorry 90 माना जाएगा क्या माना जाएगा अगर वो बोलता कि मैं एक लाक रुपे ले रहा हूं तो क्या मानते एक लाक यानि इन दोनों points में से higher अब higher के हिसाब से देखा जाए तो जो निकल के आएगा उसको बोला जाएगा तेईस section में जो define है उसको बोला जाता है gross annual value that is आपका 90,000 अभी मैं बस roughly बता रहा हूं काफे सारे सवाल करने हैं इसके उपर और ऐसे ही सवाल करने हैं जितने भी करने होंगे Sir ये क्या गया gross annual value यानि ये वाला जो portion है मैं circle कर रहा हूं ये आप rough में कहीं कर सकते हो अभी फिलाल के लिए ये वाला जो portion है न ये ये portion आप rough में कर सकते हो फिलाल के लिए या fair में भी कर सकते हो जैसे मैं कर रहा हूं यानि हमारा main कहानी start होने वाला है यहां से इसके बाद से ये value निकालने के लिए हमें government के सारे rule उपर नीचे करके दिखने पढ़ेंगे यानि सर municipal value और fair rent में से higher उसके बाद जो answer आया और standard rent में से lower अब जो answer आया और actual rent में से और वो आएगा हमारा gross annual value जिसको कि मैं आज के बाद बोलूँगा GAV इसमें से अगर कोई municipal tax paid किया है तो सर उसको minus करना allowed है less कर देंगे यहां से municipal tax सर जिसको मैं बोलूँगा empty जो भी है कैसे दिया जाता है नहीं दिया जाता है इसके हम उपर पूरा question करेंगे अगली class के अंदर मान लेते हैं कि 10,000 रुपए मैंने municipal tax paid किया है तो अब मेरा जो आएगा उसे बोलेंगे net annual value यानि सर NAV जो ऐसे ही आगया हमारा इसके बाद सर अभी कहानी खतम नहीं हुई अब मकान मालिक जब ये provision बना ऐसा बहुत गुस्सा हो गया जितने भी मकान मालिक थे वो सभी बहुत गुस्सा हो गया बोले ऐसा थोड़ी होता है आपने तो अपने इसाफ से निकाल लिया यह तो मनमानी कर रही है सरकार होता ऐसा वैसे जब भी सरकार को पैसे लेती है तो सारा मनमानी ही रहता है वैसे तो तो भाई जितने भी पबलिक थे उसने बोला के भाई ऐसा नहीं होता मनमानी कर रहे हो बोला क्या मनमानी बताओ क्या मनमानी यह बताओ क्या हम ऐसा कर रहे है बोला भाई तुमने तो rent rent ले लिया अब किरायदार तो ऐसे है बोलता है कभी tube light खराब हो गई कभी bulb खराब हो गया कभी नलका खराब हो गया कभी white was कराते हैं कभी first तोड देते हैं पैसा लगता है ये भी तो माइनस करने दो गौवर्मेंट ने बोला जाओ कर लो यानि जो भी वेल्यू आए इसमें से लेस कर लो क्या लेस कर लो अपना एक्सपेंस जैसे ये बोला किरायदार के हाथ मकान माली के हाथ खुल गए उसने बोला जी खर्चा एक लाक बोला बिल कहीं कहीं से बनवा के लिए आते हैं खर्चा कितना बोला गौवर्मेंट ने था हमने यहां कानून बनाया बनाते बनाते तुमने लास्ट में भी इसका तोड़ निकाल लिया यानि हमने income income सब निकाल के दिया आप तुम खर्चा माइनस करने के नाम पर जो मर्जी खर्चा माइनस करोगे बोला भाई इतना खर्चा हुआ है तो क्या करें गुवर्मेंट ने बोला भाई रुख जो ऐसे नहीं चलेगा जो भी खर्चा हुआ नहीं हुआ expert को बुलाए गया expert को बिठाए गया बोला भाई इसका क्या इलाज करें तो बोला गया कि भाई ये खर्चा और चलो तो हमेंसा जूट बोलेंगे और इससे कभी निपट नहीं सकते हो आप आप कितनी भी कोशिस कर लो इसको नहीं बचा सकते हो इससे अच्छा एक fix amount देदो तू ज़्यादा करे तब भी इतना मिलेगा कम करे तब भी इतना मिलेगा तो फिर बोला चलो एक एक ऐसा खर्चा इसको दे देते हैं जिसको हम डाल देते हैं section 24A जिसको बोला गया standard deduction जिसको बोला गया standard deduction आपने salary में भी देखा था standard deduction तो standard deduction का purpose ही होता है कि भाईया तुम बहुत ज़्यादा सरकार के साथ ना उल्ट सिल्ट खर्चे बता के अपने पैसे वसूर रियो तो वहाँ पे लिए आते हैं वो standard deduction भाई तेरा खर्चा नहीं हुआ एक ने बोला भाईय यानि 30% माइनस करने दिया गया और सर 30% कितना किसका 30% तो जो एने भी आया 80 80 का 30% मतलब 24,000 और बोला गया कि एक और चीज माइनस करने देंगे हम आपको 24 that is b यह तो genuine था यह interest सबसे important point है इस पे star भी बना देते हैं interest को माइनस करने दिया गया अब जो माइनस करके आएगा that is taxable salary taxable house property जो कि आगए 80 में से अगर आप 24 माइनस कर देते हो तो 56,000 आगे यहां तक पहले आपको सारी कहानी समझ में आई क्या बताईए हां हुई यह बताईए यह interest है यह loan बगेरा पर लाइग लगेगा तो इसको तभी मैं बता भी नहीं सकता और discussion भी नहीं कर सकता क्योंकि यह सबसे main section है और थोड़ा लंबा है यह और जैसे यह वाला point हमारा हो जाएगा तो मान के चलो फिर तो house property ही खतम last में होता ही है last का ए सब को coordinate करके बताना पड़ेगा अभी तो फिलाल समझो के हमें sir annual value निकालने के लिए पहले हमें mcd की value mv देखना है fair rent देखना है standard rent देखना है actual rent देखना है compare करके gav निकालेंगे gav में से minus करेंगे municipal tax municipal tax minus करने के बाद जो बचेगा सरकार के लिए 30% उसमें से क्या कर minus जो बाकी बचेगा उसके उपर हमें tax देना पड़ता है उसे taxable house property एक व्यक्ति से एक से ज़्यादा घर भी हो सकता है तो 23 section जो section number 23 था इसमें different different situation भी बताए गए हैं जो कि हम अगली class में cover करेंगे क्या situation sir जैसे कि हमारे पास दो घर है तो क्या होगा हम खुद रह रह रहे च्छे मैंने किराये पर देते हैं च्छे मैंने खुद रह लेते हैं तो क्या होगा आधा घर दिवार बना दिया आधा गर मैं रह रहा हूं आधा किराये पर दे दिया तो क्या होगा तो सारे situation हम उसके अंदर covered करने वाले हैं बताईए यहां तक किसी को doubt जी एभी के बाद deduct हुआ है वो बता दे जी ये भी के बाद डिड़क्ट हुआ है 24A standard deduction standard deduction क्या होता है आपका कि आपके जो two foot मरमत के लिए जो पूरे साल में अपने pocket से खर्चा करते हो सरकार ने उसके लिए fix कर दिया कितने percent 30 percent standard जब मैं section 24 कराऊंगा लग से तो इसके सारे points में बता दूँगा और समझ में भी आजाएगा 24A क्यों है B क्यों है municipal tax क्यों दिया गया ये सारी चीज़े मैंने अभी बोला तो 24B ना पूछा बार-बार इसी के पीछे पड़ गयो बिलकुल interest का मिलेगा ये तो 30 percent एनिवी के आ जाएगा हमेशा अब सब बताएंगे अभी अभी सिर्फ format नहीं question बताएगा और ये कैसे निकालेंगे इस पे भी पूरा एक provision लगेगा इसमें time बट सर एक आदमी को income rent से आ रहा है वो 5 लाक रुपए तो कुछ tax नहीं लगेगा न हाँ 5 लाक रुपए तक rental income है और कोई अधर income नहीं है सिर्फ total income पाँच बन रहा है कोई tax देने के अभशकता नहीं 87 ये के साथ रिवेट ले लेगा वो कोई दिक्कत सर बताईए कोई परिशानी no problem यहाँ तक clear है अब देखिए मैं तो चीजों को बताऊंगा कैसे करना अभी देखा जाए ना तो अभी वाले class में देखा जाए तो